तो गाइस आज का ये वीडियो हाईली रिक्वेस्टेड था। आप सभी ने हमसे बोला हम एक बैकपैक पे वीडियो लेके आए। तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि ऑनलाइन बैग्स की बहुत बड़ी रेंज अवेलेबल है, बहुत सारे ब्रांड्स है, बहुत मटेरियल्स है, प्राइसिंग है। तो गाइस हमने क्या किया, हमने सभी टॉप रेटेड बैग्स को आपके लिए परचेज कर लिया एंड आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक डिटेल रिव्यू जिसमें हमने काफ़ी सारी कैटेगरीज बना दी हैं जो आपको एक परफेक्ट बैग चुनने में मदद करने वाली है। एंड यही नहीं गाइस, हम करने वाले हैं इस वीडियो में गिव अवे भी, जिसके रूल्स आपको वीडियो के एंड में तो मिल ही जाएंगे। तो डेफिनेटली वीडियो के हर पार्ट को आपको देखना है एंड then decide कीजिए कि आपकी नीड्स किस बैकपैक से पूरी हो रही है। एंड यही नहीं गाइस, हम यहाँ पे तीन वीडियो की सीरीज लेके आने वाले हैं। आज है फर्स्ट वीडियो जिसमें हम कवर करेंगे स्कूल बैग। सेकंड वीडियो आने वाला है स्पेशली फॉर गर्ल्स, तो आज के वीडियो में भी गर्ल्स के लिए बैग्स हैं, but guys next video totally girls का होगा जिसमें हमने सारे अच्छे अच्छे गर्ल्स के लिए बैग परचेस करें, उनका रिव्यू हम लेके आएंगे। एंड थर्ड वीडियो होने वाला है गाइस कॉम्पैक्ट बैग्स पे, जिसमें हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे बैग्स जिनमें वॉल्यूम तो कम होगा बट वो काफ़ी स्टाइलिश होंगे, उनको आप अपने ट्रैवल में यूज़ कर सकते हैं, अपने ट्यूशन वगैरह ले जाने के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर ऑफिस ले जाने के लिए उनको आप यूज़ कर पाएंगे। तो मेरा नाम है अर्पित, आप देख रहे हैं Student Yard, जब हम आपके लिए लेके आते हैं इंडिया बेस्ट स्टेशन कंटेंट। तो स्टार्ट करते हैं हमारा स्कूल बैग्स का वीडियो। तो गाइस इस वीडियो को हमने चार मेन पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। सबसे पहले हम आपको बताने वाले हैं कुछ highly rated bags from American Tourister, Skybags, Safari and Wildcraft. Then हम देखने वाले हैं कुछ out of the box bag जो कि बहुत ही डिफरेंट लगते हैं एंड आपको एक अलग ही लुक देंगे। थर्ड आने वाली है हमारी गाइस अल्ट्रा बजट कैटेगरी जिसमें हमको फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड के बीच में ये एक बैकपैक मिल जाएगा। Then हमारे पास है कुछ एक्स्ट्रा बैग्स एंड लास्ट में हम आपको देंगे हमारा final verdict and give away के रूल्स भी वही हैं। तो गाइस सबसे पहले हमारे पास आ गए हैं तीन बैग्स फ्रॉम American Tourister. सबसे पहले हम देख रहे हैं गाइस थर्टी टू लीटर्स का कैजुअल बैकपैक। तो ये कुछ ऐसा दिखता है, काफी अच्छा इसका डिजाइन है, बैग बहुत ही ज्यादा लाइट वेट है। सबसे पहले सामने आपको मिल जाती है एक फ्रंट पॉकेट गाइस, यहाँ पे ग्रीन एक्सेंट आपको जिपर्स मिल जाता है, काफी अच्छा लग रहा है देखने में। इसमें हम कुछ पेन्स वगैरह हम रख सकते हैं। Then ऊपर आपको यहाँ पे एक टॉप पॉकेट मिलती है जिसमें काफी सारे अंदर छोटे छोटे पॉकेट्स दिए गए हैं। इसमें गाइस आप कैरी कर सकते हैं काफी सारे छोटे छोटे पेन्स अपने। Then यहाँ पे रख देता हूँ मैं मेरा वॉलेट, एक मेरा geometry box and then guys आप यहाँ पे एक और बॉक्स रख सकते हैं। उसके बाद आपका लंच बॉक्स भी यहाँ आ जाएगा। इसको हम कर देते हैं बंद एंड नीचे आपको मिलती है एक बड़ी पॉकेट। इस बड़ी पॉकेट में हमने रख दी है काफ़ी सारी नोटबुक्स। तो जैसा आप देख सकते हैं काफ़ी सारी बड़ी नोटबुक्स यहाँ पे आ जाती हैं। एंड then guys इसके पीछे भी हमको एक और चेन मिल जाती है, उसको हमने ओपन किया तो यहाँ पे हमने रख दी है गाइस थोड़ी सी और नोटबुक। यहाँ पे आपको लैपटॉप रखने के लिए कंपार्टमेंट नहीं मिलता है। एंड then guys side में आप इसमें एक एक लीटर के दो बॉटल भी स्टोर कर पाएंगे। देखने में बैग काफ़ी अच्छा लगा। इसकी सबसे अच्छी बात है इसकी कैपेसिटी, काफ़ी अच्छी कैपेसिटी इसमें आपको मिल जाती है, देखने में बढ़िया लगता है। इसका जो मटेरियल है ये पॉलिएस्टर से बना हुआ है, तो ये वाटर प्रूफ तो नहीं है बट काफ़ी अच्छी वाटर रेजिस्टेंस आपको ऑफर कर देगा। एंड इसमें आपको रेन कवर साथ में नहीं मिलता है। तो गाइस ये आपको मिल जाता है नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, जो ये काफ़ी अच्छी डील है। एंड इसमें आपको काफ़ी सारे कलर्स देखने को मिल जाते हैं ऑनलाइन। आते हैं हमारे नेक्स्ट बैग पे जो कि है American Tourister की तरफ से आने वाला वेलेक्स बैग। ये गाइस आपको मिल जाता है 28 लीटर्स की कैपेसिटी में। इसका जो प्राइस आपको देखने को मिलता है वो है इलेवन हंड्रेड रुपीज़। एंड इसकी सबसे अच्छी बात ये लगी, कि ये बैग ना ओवरऑल देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, काफ़ी एक फॉर्मल सा इसके अंदर लुक है, ओवरऑल देखने में काफ़ी डिसेंट सा है। यहाँ पे American Tourister के आपको ब्रांडिंग दिख जाती है। अगर मैं बात करूँ इसकी स्ट्रैप्स की तो इसके स्ट्रैप्स थोड़े से छोटे हैं, ठीक ठाक पैडिंग है, पीछे भी आपको ग्रिप मिल जाती है। ओवरऑल ना इसका जो लुक है वो बहुत ज़्यादा अपीलिंग है। अगर बात करें इसकी स्टोरेज कैपेसिटी की तो सबसे फ्रंट में आपको मिल जाता है गाइस एक छोटा पॉकेट जिसमें आप अपना लंच बॉक्स कैरी कर सकते हैं। देन सेकंड पॉकेट हम ओपन करेंगे तो अंदर काफ़ी सारे डिवीजन है, उसमें आप रख सकते हैं अपना वॉलेट, अपना पेंसिल केस एंड यहाँ पे आप कुछ पेन्स वगैरह भी साथ में स्टोर कर पाएंगे। यहाँ पे मैंने रख लिया मेरा प्लानर एंड एक छोटी सी नोटबुक है। देन हमने ओपन किया गाइस इसका थर्ड जिपर एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने नोटबुक रखी है एंड यहाँ पे आपको लैपटॉप के लिए एक डेडिकेटेड स्पेस मिल जाती है, तो वहाँ पे आप अपना लैपटॉप भी स्टोर कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैंने इसको बंद कर दिया एंड इसमें भी आप इजीली एक एक लीटर के दो वाटर बॉटल कैरी कर पाएंगे। रेन कवर गाइस इस बैग के साथ आपको नहीं मिलता है। तो ओवरऑल गाइस ये वाला बैग देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, आप देख सकते हैं लुक इसका काफ़ी अच्छा है। एंड मैं रिकमेंड करूँगा ये उनको जो कैपेसिटी पे इतना ध्यान नहीं दे रहे हैं बट उनको एक बेटर लुकिंग बैग चाहिए एंड अगर आप साथ में लैपटॉप भी ले जाने वाले हैं तो ओवरऑल गाइस ये बैग देखने में बहुत अच्छा लगता है। एंड अगर इसको मैं कंपेयर करूँ हमारे पहले वाले बैग से ना, तो इसमें खास बात यह कि ये देखने में बहुत अच्छा है, देखने में लुक अपीलिंग है। इसमें आपको लैपटॉप के लिए एक सेपरेट कंपार्टमेंट मिलता है। बट अगर आपको चाहिए ज़्यादा कैपेसिटी तो आप जा सकते हैं पहले वाले के साथ, बट अगर आपको चाहिए थोड़ा बेटर लुक देना आप इसके साथ जा सकते हैं। आते हैं हमारे तीसरे American Tourister के बैकपैक पे, तो ये है American Tourister का मिस्ट। अब इसका जो डिज़ाइन है गाइस ये दोनों से काफ़ी अलग है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप का डिज़ाइन मिलता है। अगेन पॉलीएस्टर मटीरियल से बना हुआ है तो आपको ठीक ठाक वाटर रेजिस्टेंस ऑफर कर देगा। बीच में American Tourister की ब्रांडिंग है। अच्छा, अगर आप देखेंगे तो अगेन इसके स्टेप्स भी पहले वाले बैग जैसे काफ़ी बड़े एंड काफ़ी अच्छे से पैडेड है, काफ़ी अच्छे से आपके बैग पे ये आ जाएगा। नीचे देखेंगे तो काफ़ी अच्छा बेस है इसका एंड यहाँ पे आपको एक रेन कवर भी इसमें साथ में देखने को मिल जाता है। हमने इसकी फर्स्ट पॉकेट ओपन करी तो गाइस यहाँ देख सकते हैं अगेन छोटी छोटी पॉकेट्स हैं जिसमें आप अपना ज्योमेट्री बॉक्स, अपना लंच बॉक्स एंड यहाँ पे कुछ पेन्स वगैरह, प्लानर्स वगैरह भी रख सकते हैं। देन हमने ओपन किया इसका मेन कंपार्टमेंट गाइस, तो यहाँ पे हमने काफ़ी सारी नोटबुक्स रखी जो कि आ गई हैं। देन हमने इसका एक और थर्ड कंपार्टमेंट है उसको ओपन किया तो यहाँ आप देख सकते हैं गाइस आपको लैपटॉप के लिए कंपार्टमेंट नहीं मिलता है, आप नॉर्मल अपनी नोटबुक्स यहाँ पे इजीली रख पाएंगे। इसको हमने कर लिया बंद। ओवरऑल देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे आप अपनी वाटर बॉटल भी ईजिली कैरी कर पाएंगे, एक एक लीटर की दो बॉटल इसमें आ सकती हैं। एंड ओवरऑल देखने में इसका जो लुक है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। मिनिमलिस्ट सा बैकपैक है एंड यहाँ पे एक अच्छी बात ये रही पहले और दूसरे बैग के कंपैरिजन में कि आपको रेन कवर भी साथ में मिल जाता है। बात करें अगर प्राइसिंग की तो मुझे वन वन एट जीरो में पड़ा था, तो लगभग सेम ही प्राइसिंग है। तो आपको कौन सा लेना है तो आप चाहें तो वन थाउजेंड में हमारा फर्स्ट वाला बैग भी ले सकते हैं, वो आपको वन थाउजेंड में पड़ेगा। एंड चाहो तो रेन कवर एक अलग से ले लो, या फिर अगर आपको ये लुक पसंद आ रहा है तो आप इसके साथ जा सकते हैं। आते हैं मैं नेक्स्ट बैग पे, तो ये है गाइस स्काई बैग की तरफ से आने वाला बैग। मुझे ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। इसका जो कलर एकदम स्ट्राइकिंग पिंक है, कोई भी इसे देखेगा तो ये अननोटिस जा ही नहीं सकता। ये वाला कलर जनरली गर्ल्स बहुत प्रेफर करेंगी। अगर बॉयज़ लेना चाहते हैं, अगर उनको ये कलर नहीं चाहिए तो ये ब्लू कलर में भी एक अवेलेबल होता है, उसको आप परचेज कर सकते हैं। इसका जो प्राइसिंग आपको पड़ जाता है वो पड़ता है one thousand one hundred sixty rupees and ये थर्टी लीटर का बैक पैक है। बट गाइज मुझे थर्टी लीटर नहीं लग रहा, मुझे काफ़ी बड़ा लगता है। सबसे पहले अगर आप टॉप पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक पॉकेट मिल जाती है, इसको हमने यहाँ से ओपन किया तो इसके अंदर आपको मिल जाता है येलो कलर का काफ़ी अच्छा सा एक्सेंट, मुझे काफ़ी अच्छा लगा देखने में। देन हमने यहाँ पे इसकी मेन पॉकेट ओपन करी तो वहाँ पे आपको मिल जाती है अगेन कुछ स्पेस। अब यहाँ पे ना आपको छोटे छोटे ऐसे डिवीजन नहीं मिलते हैं, फ्लैट यहाँ पे इसका दिया गया है, तो आप बस इसमें कैरी कर सकते हैं अपना सामान। देन मेन पॉकेट ओपन करोगे तो यहाँ पे काफ़ी सारी स्पेस है, यहाँ पे आप अपनी नोटबुक रख सकते हैं। देन इसको हमने फिल कर लिया एंड हम आए हमारी लास्ट पॉकेट पे, तो यहाँ पे भी आपको कुछ इस टाइप की फ्लैट पॉकेट दिख जाती है जहाँ पे अगेन आप अपनी नोटबुक रख सकते हैं। लैपटॉप के लिए कंपार्टमेंट इसमें नहीं है। साइड में यहाँ पे आपको वाटर होल्डर दिए गए हैं जहाँ पे आपकी एक एक लीटर की बॉटल आराम से आ जाएगी। का जो मटेरियल है वो भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, अगेन पॉलिएस्टर है बट काफ़ी हाई क्वालिटी है एंड इसका जो बेस है वो भी काफ़ी अच्छे से बना हुआ है। एंड साथ ही साथ आपका जो इसका जो स्ट्रैप है ना वहाँ पे आपको भी एक प्रिंट देखने को मिलता है जो देखने में मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। तो ओवरऑल गाइस 1160 रुपीज़ में ये बहुत प्यारा बैग मुझे लगा। एंड अगर गर्ल्स इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं कहूँगा अभी थोड़ा सा होल्ड करें, हमारा सेकंड वीडियो आने तक आप वेट कर लें, उसमें ये एंड ऐसे और भी चॉइसेस हैं जिनके बीच में आप कंपेरिजन कर सकते हैं। तो ओवरऑल गाइस अगर बॉयज़ की बात करूँ तो आप इसके ब्लू कलर के साथ जाएँ एंड डेफिनेटली ये काफ़ी अच्छा बैग है, बस इसमें आपको यहाँ पे पॉकेट्स देखने को नहीं मिलते हैं। आते हैं भाई नेक्स्ट बैग पे जो कि आता है वाइल्ड क्राफ्ट की तरफ से गाइज। इसको मैंने परचेस किया था थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में, बट अभी आपको ये ट्वेल्व फिफ्टी में ही मिल जाएगा। इसकी कैपेसिटी थर्टी फाइव लीटर है। देखने में ये बैग काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, आप यहाँ देख सकते हैं। टॉप का जो मटेरियल है वो पॉलीएस्टर है, बट छूने में ना काफ़ी डिफरेंट फील करता है, काफ़ी अच्छा टेक्सचर्ड मटेरियल यहाँ पे दिया गया है। एंड यहाँ पे जो ब्लू कलर है इसका ग्रे के ऊपर वो बहुत ज़्यादा उभर के आता है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। पीछे आप देखेंगे तो ग्रे कलर का आपको उसका बैक मिलता है एंड यहाँ पे काफ़ी अच्छी पैडिंग मिल जाती है इसके स्ट्रैप्स में, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है इसके स्ट्रैप्स गाइस। हमने ओपन किया इसका टॉप पॉकेट, तो यहाँ आप देख सकते हैं कुछ ऐसी स्पेस है। यहाँ पे आपको छोटे पॉकेट्स नहीं मिलते हैं, बट आप अपना लंच बॉक्स एंड इसको डायरेक्टली कैरी कर सकते हैं। देन हमने सेकंड पॉकेट्स का ओपन किया तो यहाँ पे भी काफ़ी वॉल्यूम है। यहाँ पे आपको डिवीजन नहीं दिए गए हैं ऐसे छोटे छोटे, बट यहाँ पे वॉल्यूम काफ़ी अच्छा है, आप काफ़ी सारी नोटबुक इसके अंदर स्टोर कर सकते हो। एंड साइड में आपका पेंसिल केस भी आ जाएगा। देन गाइस हमने इसका थर्ड कंपार्टमेंट ओपन किया, उसमें भी आप देख सकते हैं काफ़ी सारी नोटबुक यहाँ पे इसमें आ गई है एंड फिर भी जगह बची रह गई थी। साइड में इसमें दिए गए हैं बॉटल होल्डर्स, तो गाइस यहाँ पे आप इजीली अपना जो एक लीटर का वाटर बॉटल है ना उसको फिट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको एक ही वाटर होल्डर मिलता है, दूसरी साइड नहीं मिलता है। तो ओवरऑल गाइस ये जो बैग है ना ये देखने में आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा लगता है। एंड ये उन लोगों को लेना चाहिए ना जिनको वॉल्यूम की ज़्यादा ज़रूरत है, जिनको जगह की ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आप बहुत सारा सामान लेके जाते हो ना तो यहाँ पे इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे फ्रंट में आपको पॉकेट्स नहीं मिलते हैं, जैसे पेन वगैरह रखने के लिए आपको ऐसे ही डालना पड़ेगा, वो एक छोटा सा कॉन है। बट ओवरऑल गाइस इसका वॉल्यूम काफ़ी अच्छा है, मटेरियल काफ़ी अच्छा लगा। एंड ओवरऑल जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो ना, लुक ओवरऑल जो इस बैग का है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। यहाँ पे आपको इस बैग के साथ में रेन कवर नहीं मिलता है एंड ये वाटर प्रूफ अगेन ये नहीं है, पर वाटर रेजिस्टेंस आपको ऑफर हल्की हल्की कर देगा। तो गाइस हमारा नेक्स्ट बैग आ गया सफारी की तरफ से। एंड गाइस हम आपके लिए काफ़ी सारे ब्रांड्स के बैग लेके आए हैं, तो ऐसे अच्छा कंटेंट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। तो यहाँ पे आपको ये मिल जाता है गाइस स्ट्राइकिंग ब्लू कलर में, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। सामने सफारी की ब्रांडिंग है, पीछे आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छे इसमें पैडेड स्टेप्स मिलते हैं। पीछे बैक में भी पैडिंग काफ़ी अच्छे से दी हुई है। ओवरऑल जो इसका मटेरियल है ये भी 100% पॉलीएस्टर है। काफ़ी अच्छा फील कर रहा है पकड़ने में, काफ़ी थिक पॉलीएस्टर यहाँ पे इतने यूज़ किया हुआ है। इसको हमने ओपन किया तो सबसे टॉप पे आपको यहाँ पे मिल जाता है गाइस एक छोटा पॉकेट। तो इसको हमने ओपन करके यहाँ पे आप अपना लंच बॉक्स वगैरह कैरी कर सकते हैं। सेकंड पॉकेट हमने ओपन किया तो यहाँ पे आप अपनी नोटबुक रख सकते हैं। यहाँ पे आपको ऐसे डिविजन्स नहीं मिलते हैं अलग अलग। देन थर्ड पॉकेट हमने ओपन किया तो यहाँ पे आप अपनी नोटबुक्स रख सकते हैं। काफ़ी सारी नोटबुक्स में आ गई हैं। एंड एक पॉकेट और है, उसको भी हमने ओपन किया तो उसमें भी आप अगेन कुछ और नोटबुक्स रख पाएंगे। यहाँ पे लैपटॉप के लिए अलग से कंपार्टमेंट आपको नहीं दिया जाता है। इसको हमने बंद कर दिया। बात करें वाटर बॉटल की तो आप यहाँ पे दो वाटर बॉटल एक एक लीटर की इजीली रख पाएंगे दोनों साइड। काफ़ी अच्छा स्पेस दिया हुआ है। एंड ओवरऑल आप देख सकते हैं गाइस, देखने में ये काफ़ी अच्छा लुक ओवरऑल देता है। ब्लू कलर्स का काफ़ी अच्छा है। इसका जो आपको आगे का स्ट्रैप मिलता है उसमें सफारी प्रिंट है जो कि फ्रंट से विजिबल है। एंड इसका प्राइस आपको पड़ जाता है सिर्फ नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो ट्रिपल नाइन में थर्टी फाइव लीटर का बैक पैक है। अगेन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो American Tourister जो पहला वाला बैग था उसको काफ़ी अच्छी ये टक्कर दे सकता है। एंड मुझे नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ना इसका जो फैब्रिक है वो थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लगा उस वाले से। तो अगेन अब आपकी चॉइस है, आप किस ब्रांड के साथ जाना चाहते हैं, ज़्यादा डिफरेंस देखने को इनमें नहीं मिलेगा। तो रेगुलर बैग्स तो बहुत हो गए, बात करते हैं कुछ ऐसे बैग्स की जो आपको बहुत ही अलग लुक देंगे गाइस। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात कर लेता हूँ गियर की तरफ से आने वाली इस बैग की गाइस। तो गाइस ये है गियर की तरफ से आने वाला classic faux leather backpack. And guys इस वीडियो का ना ये one of the best looking bag है डेफिनेटली मैं कहूँगा। आप देख सकते हैं इसका एक बार पहले ना लुक देखिए, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। एंड ऊपर जो फॉक्स लेदर का वर्क है वो बहुत ही क्लासिक है, एक रेट्रो सा लुक आपको ये देता है। एंड डेफिनेटली अगर आप इस बैग को लेते हैं ना तो ये एक हेड टर्नर बैग है। लोग आपसे पूछने ही वाले हैं कि यार ये बैग आपने कहाँ से लिया। बट गाइस इसमें सब प्रो ही नहीं है, कुछ कॉन्स भी हैं। वो कौन आता है गाइस इसकी कैपेसिटी में। तो डेफिनेटली ये एक बैग बहुत अच्छा है बट इसकी कैपेसिटी काफ़ी कम है। ये एक ट्वेंटी लीटर बैकपैक है जिसका प्राइस आपको पड़ता है one thousand one hundred ninety rupees. तो ओवरऑल देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो गाइस आप उसको टॉप से देखेंगे तो काफ़ी अच्छा सा फॉक्स लेदर का मटीरियल है। एंड सबसे अच्छी बात है, मैंने फॉक्स लेदर के काफ़ी बैग्स देखे हैं बट ये वाला जो मटीरियल है ना ये काफ़ी अच्छा है। इवन उस पर मैं स्क्रैच भी कर रहा हूँ ना तो उसमें ऐसा कोई मार्क नहीं आ रहा है। डेफिनेटली लंबा चलने वाला है, बहुत ही हाई क्वालिटी लग रहा है। देन हमने सबसे पहले ओपन किया इसका सबसे टॉप वाला पॉकेट। आपको इस टाइप के डिवीजन मिल जाते हैं जिनमें आप अपना ज्योमेट्री बॉक्स, अपना वॉलेट, अपने पेन्स, प्लानर्स वगैरह यहाँ पे इजीली रख पाएंगे गाइस। देन यहाँ पे लंच बॉक्स रख दिया मैंने। इसको बंद करते हैं, आते हैं सेकंड पॉकेट पे। तो गाइस सेकंड <laughs> इसमें दो ही पॉकेट है, ये पहला वाला एंड देन ये दूसरा वाला। दूसरा वाला हमने ओपन किया तो इसमें ऑलमोस्ट आप छः से सात नोटबुक ईजिली रख सकते हैं। दो बड़े रजिस्टर भी इसमें आ जाएंगे। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं कि इसमें बस इतनी ही नोटबुक आप कैरी कर पाएंगे। देन इसमें थर्ड पॉकेट यहाँ पे अलग से नहीं होता है।
एक यहाँ पे डिवीजन बना हुआ है, तो आप चाहो तो नीचे इसमें लैपटॉप भी अलग से डाल सकते हो। इसके ना पीछे भी एक छोटा सा स्टोरेज स्पेस दिया हुआ है, जहाँ आगे ना आप थोड़ा बहुत सामान अपना स्टोर कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको वार्न करना चाहता हूँ कि इसको देख के सिर्फ इसको परचेज ना करें, डेफिनेटली देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, पर गाइस इसकी जो कैपेसिटी है ना वो सिर्फ ट्वेंटी लीटर्स ही है, तो इसमें आप ज़्यादा नोटबुक नहीं ले जा पाएंगे। तो इसको तभी लें जब आप अपना स्कूल बैग रेगुलरली अरेंज करते हो और आपको पता हो कि जितनी नोटबुक मैंने रख के बताई उतने में आपका काम हो जाएगा। इसको मैं इंक्लूड नहीं करने वाला था इस वीडियो में, क्योंकि यहाँ पे मैंने कोशिश की स्कूल बैग्स थर्टी से फोर्टी लीटर्स के बीच वाला ही बताऊँ, बट अगेन इसका लुक इतना प्यारा था गाइस कि मैंने सोचा आपको ये बैग दिखाना ही चाहिए। तो अगेन काफ़ी प्यारा बैग है, लुक वाइज इसको कोई बीट नहीं कर सकता, बट अगेन कैपेसिटी कम है। तो अगला ओल्ड स्कूल बैग हमारे पास आ गया है फ्रॉम स्ट्रैबो। अब ये वाला जो बैग है ना, इसमें दो ओपिनियन लोगों के होते हैं, या तो ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा या आपको पसंद बिल्कुल नहीं आएगा। तो गाइस मुझे तो ये पसंद आया था, काफ़ी ओल्ड स्कूल सा लुक ये बैग देता है, आप यहाँ देख सकते हैं, देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। इसमें आपको गाइस छः कलर्स देखने को मिल जाते हैं एंड इसका जो प्राइस पड़ता है वो आपको पड़ता है ट्वेल्व हंड्रेड एंड एटी सिक्स रुपीज़, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये बैग बना हुआ है पूरा कैनवास मटीरियल से एंड यहाँ पे आपको ना पीयू लेदर के कुछ अच्छे से एक्सेंट मिल जाते हैं। यहाँ पे जिपर्स पे भी आपको काफ़ी अच्छे छोटे छोटे पीयू लेदर के एक्सेंट मिलते हैं, काफ़ी कूल लग रहे हैं देखने में। बात करूँ स्ट्रैप्स की तो गाइस ये अभी तक सबसे ज़्यादा पैडेड स्ट्रैप्स मुझे लगे हैं, जो बैग भी है वो भी हैवीली पैडेड इसका मुझे लगा। बात करें अगर इसकी पॉकेट की तो यहाँ पे सबसे टॉप पे आपको एक पॉकेट मिल जाती है जहाँ पे आप अपना लंच बॉक्स रख सकते हैं इजीली। देन गाइस इसके ऊपर एक और पॉकेट मिलती है आपको जिसमें आप अपने पेन्स वगैरह रख सकते हैं। ओपन करते हैं इसका मेन कंपार्टमेंट, तो यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाती है काफ़ी सारी नोटबुक रखने के लिए। थर्टी फाइव लीटर अच्छी कैपेसिटी है। यहाँ पे पेंसिल बॉक्स भी रख दिया है मैंने मेरा। एंड लास्ट में हमें एक और यहाँ पे जिपर मिल जाता है गाइस, जिसमें आप अगेन नोटबुक रख सकते हैं। लैपटॉप के लिए यहाँ पे एक अलग से आपको जगह दी गई है जहाँ पे आप अपना लैपटॉप कैरी करिए एंड ऊपर यहाँ पे आप छोटी छोटी नोटबुक्स भी इसमें रख सकते हैं। तो ओवरऑल गाइस ये कुछ ऐसा दिखता है। एंड यहाँ पे अगर हम बात करें वाटर बॉटल की तो इसको आप ओपन कर सकते हैं एंड यहाँ पे इजीली आप अपना एक लीटर का वाटर रख सकते हैं। एंड यहाँ पे एक स्ट्रैप भी है उसको होल्ड करने के लिए सिक्योरली, देन इसको आप टाई कर सकते हैं। एंड दूसरी साइड आपको एक और कंपार्टमेंट मिलता है जिसमें अगेन आपको चीज़ें रख पाएंगे। तो ओवरऑल गाइस वही वाली बात है, या तो ये आपको पसंद आएगा या नहीं आएगा। इसमें कलर ऑप्शन हो रहे हैं उनको आप देख सकते हैं, बट मेरे हिसाब से ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ में ना ये आपको बहुत डिफरेंट मटीरियल के साथ मिलता है। जितनी भी हमने रेंज बताई मैक्सिमम पॉलीस्टर है, बट यहाँ पे जो मटेरियल मिलता है ना ये काफ़ी डिफरेंट है, तो आप इसके साथ जा सकते हैं। अगले हमारे दो बैग्स आ गए हैं फ्रॉम गियर एंड पुलिस। तो यहाँ पे आप दो बैग्स देख सकते हैं, काफ़ी सिमिलर से हैं गाइस। यहाँ पे एक गियर की तरफ से आता है एंड एक पुलिस की तरफ से आता है। तो मैं आपको गियर वाला बैग दिखाने वाला हूँ क्योंकि पुलिस वाला जो बैग है वो सेम ही एग्जैक्ट बैग है, बस यहाँ पे कलर्स आपको इसकी अलग मिल जाएगी, बाकी सेम बैग है, एग्जैक्ट सेम डायमेंशन है। तो इस बैकपैक का नाम है गाइस गियर एस्पायर बैकपैक। एक थर्टी लीटर का बैग है एंड इसका जो प्राइसिंग आपको पड़ता है ये पड़ता है one thousand one hundred thirty one rupees. पूरा बैग आपको ब्लैक आउट लुक में देखने को मिल जाता है एंड ओवरऑल अगर आप ब्लैक के फैन है ना तो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे आपको जी का एक ब्रांडिंग मेंशन है, गियर का ब्रांडिंग है। अगर हम बात करें इसके ओवरऑल पैडिंग की तो काफ़ी अच्छी सी पैडिंग है, पीछे भी काफ़ी अच्छे से ये पैडेड है। यहाँ पे सामने आपको दी जाती है एक फ्रंट पॉकेट जिसमें आप अपना लंच बॉक्स रख सकते हैं एंड यहाँ पे छोटे छोटे डिवीजन भी इसमें। इसमें सबसे अच्छी बात लगी मुझे इसकी चेन्स चेन्स में आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा ऐसा छोटा सा हैंडल है जिनसे आप इजीली चेन्स को पुल कर सकते हैं। ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आए। देन गाइस हमने ओपन किया इसका मेन कंपार्टमेंट है, यहाँ ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे एक और छोटी सी स्पेस है, इसमें आप अपनी चीज़ें स्टोर कर सकते हैं, सनग्लास वगैरह रख सकते हैं, वॉलेट रख सकते हैं। एंड गाइस नीचे हम अगर जाएँ तो यहाँ पे हमें नोटबुक रखने के लिए काफ़ी अच्छी स्पेस दी गई है, तो यहाँ पे हमने काफ़ी सारी नोटबुक स्टोर कर ली है। एंड एक और यहाँ पे थर्ड कंपार्टमेंट मिलता है जिसमें अगेन आप थोड़ी सी नोटबुक्स यहाँ पे रख सकते हैं। एंड साथ ही साथ यहाँ पे आपको लैपटॉप के लिए भी एक अलग से डिवीजन मिल जाता है, तो आप चाहो तो यहाँ पे लैपटॉप भी एक रख सकते हो। तो ओवरऑल गाइस भरने के बाद ये बैग कुछ ऐसा लगता है। एंड यहाँ पे आप साइड में एक लीटर का जो आपको वाटर बॉटल है उसको भी ईजिली कैरी कर पाओगे, दोनों साइड एक एक लीटर के बॉटल्स आ जाएंगे। एंड इसका जो ओवरऑल लुक आप देख सकते हैं यहाँ पे देखने में काफ़ी अलग डिज़ाइन। तो अगर आपको कुछ ऐसा नॉर्मल ट्रेडिशनल जो बैग का लुक आता है वैसा नहीं चाहिए, आप चाहते हो कुछ अलग डिज़ाइन का बैग मैं खरीदूँ इन इलेवन हंड्रेड रुपीज़, तो डेफिनेटली गाइस ये गियर का ऑप्शन अच्छा हो सकता है। मटेरियल की बात करूँ तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे पॉलिस्टर का ये बैग है, बट काफ़ी अच्छी पैडिंग है एंड काफ़ी हाई क्वालिटी मटेरियल इसमें यूज़ किया गया है, पकड़ने में बहुत बेटर फील देता है। यहाँ पे बात करूँगा पुलिस के बैग की, तो गाइस ये वाला बैग की भी मैं लिंक डाल दूंगा। सेम ही बैग है, ऑलमोस्ट सारी जो पॉकेट्स है वो यहाँ पे सेम मिलती है, बस यहाँ पे आपको ब्रांडिंग चेंज मिल जाती है। एंड जो यहाँ पे फ्रंट आपको मटेरियल मिलता है वो ग्रीन कलर में देखने को मिल जाता है, बट इसका प्राइसिंग अराउंड चार सौ रुपीज़ बढ़ जाता है। तो अगर आप चाहें तो ये ले सकते हैं, बट आपको फोर हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा पे करना पड़ेंगे। बाकी कैपेसिटी एक्जैक्टली सेम है जो गियर में मिलती है। अब गाइस आ गए हम हमारी बजट कैटेगरी पे, तो यहाँ पे हमारे पास तीन बैग हैं। सबसे पहले है हमारे पास bag from Provogue, then we have bag from Woom, and last में गाइस हमारे पास है एक बैग फ्रॉम पोल स्टार। तो सबसे बात करूं पहले वूम की बैग की, तो गाइस ये फोर सेवेंटी फोर रुपीज़ में आपको देखने को मिल जाता है, काफ़ी सस्ता बैक पैक है। एंड यहाँ पे आपको 36 लीटर की कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। ऊपर काफ़ी अच्छे पॉलिएस्टर मटेरियल से बना हुआ है। यहाँ पे आप पीछे देखेंगे तो काफ़ी अच्छी पैडिंग भी इसमें है। इसका टॉप पॉकेट हमने ओपन किया तो यहाँ पे आप स्टोर कर सकते हैं अपना लंच बॉक्स एंड अपने नॉर्मल पेन्स डालने के लिए भी यहाँ पे स्पेस दिया हुआ है। देन हमने ओपन किया गाइस इसका सेकंड वाला पॉकेट, तो यहाँ पे आप काफ़ी अच्छे से अपनी नोटबुक्स रख सकते हैं, एक पेंसिल केस भी आ गया। देन थर्ड पॉकेट में यहाँ पे एक लैपटॉप का भी डिवीजन है, वहाँ लैपटॉप हमने डाला एंड यहाँ पे और नोटबुक्स आप रख सकते हैं। तो overall guys four seventy four rupees में कुछ ऐसा ही लुक यहाँ पे देखने को लगता है। यहाँ पे आप अपनी एक लीटर की पानी की बॉटल भी इसमें ईजिली डाल पाएंगे। एंड यहाँ पे काफ़ी सिंपल ये बैग देखने में लगता है एंड काफ़ी फंक्शनल बैग है। ओवरऑल गाइस फोर सेवेंटी फोर रुपीज़ में काफ़ी वैल्यू फॉर बैग मुझे ये लगा। देन अब आते हैं गाइस हमारे नेक्स्ट बैग पे, जो कि आ जाता है पोल स्टार की तरफ से। अगेन काफ़ी सिंपल सा बैग यहाँ पे आपको दिखता है। ये थर्टी टू लीटर्स का बैग है, फाइव सेवेंटी नाइन इसका प्राइस पड़ता है। देखने में काफ़ी अच्छा बैग है, काफ़ी अच्छी कैपेसिटी है। ऊपर यहाँ पे आप अपना लंच बॉक्स रख सकते हैं, यहाँ पे पेन्स वगैरह आ जाएंगे। इसका मटेरियल इतना अच्छा तो नहीं, पर फिर भी मुझे ठीक लगा। एंड देन हमने ओपन किया इसका सेकंड पॉकेट, तो यहाँ पे सेकंड पॉकेट इसका पूरा ओपन हो जाता है एंड यहाँ पे अपनी नोटबुक रख सकते हैं। देन थर्ड पॉकेट में आपको लैपटॉप के लिए डिवीजन भी मिलता है, तो यहाँ पे हमने हमारी यहाँ पे नोटबुक्स वगैरह स्टोर कर लिया एंड पेंसिल केस रख दिया है। एंड यहाँ पे आप अपनी बॉटल भी ईजिली रख पाएंगे। तो ओवरऑल देखने में सिंपल सा बैग है, ग्रे कलर का, नीचे पोल स्टार की ब्रांडिंग है।
एंड ये कुछ ऐसा देखने में लगता है। तो फाइव सेवेंटी रुपीज़ में एक अच्छी बाय है, बट मुझे पर्सनली वूम का बैग ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगा। तो गाइस अगला बैग हमारा आ गया है प्रोवो की तरफ से, ये आपको मिल जाता है फाइव सेवेंटी रुपीज़ में। आप देख सकते हैं ब्लू कलर का बैग है, इसमें ना बहुत ओवर वर्क किया हुआ है, काफ़ी सारे स्ट्रैप्स वगैरह सब लटकता हुआ आपको यहाँ पे दिखेगा। एंड यहाँ पे इसका जो बेस है, यहाँ पे आपको ना रबर लेग्स भी मिलते हैं, इसके ऊपर ही स्टैंड कर सकता है। इसमें हमने टॉप पॉकेट थी तो उसमें हमने कुछ पेन्स वगैरह रख दिए। देन गाइस हम आगे बढ़े तो ऊपर एक और पॉकेट मिलता है जिसमें आप अपने छोटे छोटे पेन्स, वॉलेट वगैरह स्टोर कर पाएंगे। देन इसका मेन पॉकेट मिलता है जहाँ पे आपको डिवीजन मिलते हैं काफ़ी सारे। एक पॉकेट और है जिसमें हमने हमारा ज्योमेट्री के स्टोर कर लिया है। यहाँ पे अपना लंच बॉक्स वगैरह, प्लानर वगैरह आप रख सकते हैं। देन हम आते हैं नीचे तो वहाँ पे हमारी नोटबुक स्टोर हो गए, लैपटॉप के लिए अलग से कंपार्टमेंट भी इसमें दिया हुआ है। That's great guys. And overall यहाँ पे आप अपनी एक ओवर साइड में बॉटल भी डाल पाएंगे, तो काफ़ी अच्छे से एक लीटर की बॉटल आ जाती है, दोनों साइड एक एक बॉटल आ जाएगी। एंड देखने में कुछ बैग ऐसा लगता है। तो again for the price of five seventy rupees का मटेरियल भी काफ़ी रगेड है, देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। अभी आपको पर्सनल चॉइस है कि आपको ओवरऑल इसका लुक कैसा लगा। बाकी मुझे फाइव सेवेंटी रुपीज़ में ये और बाकी के दोनों बैग्स भी बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगे। तो ये थे हमारे तीन बजट कैटेगरी के बैग्स। ओवरऑल मुझे ना तीनों बहुत ज़्यादा पसंद आए। अब लगभग सिमिलर ही प्राइसिंग है, अराउंड फोर फिफ्टी से फाइव फिफ्टी के बीच में आपको तीनों बैग्स मिल जाते हैं। अब आपको इसमें कौन सा पसंद आता है वो आप चूज़ कर सकते हैं। एंड अब हमारे पास आगे लास्ट में दो बैग फ्रॉम कॉस्मोस गाइस, तो काफ़ी अच्छे बैग्स हैं। स्टार्ट करते हैं हमारे इस वाले बैग से। तो इसका नाम है गाइस कॉस्मोस का डार्विन। एंड जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ये बैग ना काफ़ी अच्छे मटेरियल से बना हुआ है। अपने आप ये बैग यहाँ पे स्टैंड हो जाता है, काफ़ी इसका पैडेड इसका बैग मिलता है। स्ट्रैप्स भी यहाँ पे आपको काफ़ी पैडेड मिल जाते हैं गाइस। ये आपको पांच कलर्स में मिल जाता है। एंड मुझे पड़ा था वन थाउजेंड वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन यानी कि बारह सौ रुपये का। ऊपर यहाँ पे आपको कॉस्मोस की ब्रांडिंग दिखती है। सबसे पहले यहाँ पे आपको एक छोटा पॉकेट दिखता है जिसको ओपन करके आप यहाँ पे अपने करेक्शन पेन्स वगैरह स्टोर कर सकते हैं, वॉलेट रख सकते हैं। नीचे एक और पॉकेट है जिसमें आप अपने काफ़ी सारे और पेन रखेंगे। देन हम ओपन करते हैं इसका फर्स्ट कंपार्टमेंट। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे डिवीजन है। तो यहाँ पे मैंने पेन रख दिए हैं, मेरा पेंसिल केस रख दिया है, एंड हमारा लंच बॉक्स भी यहाँ पे इजीली आ गया है गाइस। ओपन करते हैं इसका सेकंड कंपार्टमेंट। तो यहाँ पे आपको लैपटॉप के लिए एक डिपार्टमेंट मिलता है। एंड यहाँ पे नोटबुक्स हमने रख दिया है। नीचे थोड़ी सी जगह थी, साइड में थोड़ी सी जगह थी तो हमारा पेंसिल केस एक और आ गया है। नीचे जगह थी लैपटॉप की तो यहाँ पे लैपटॉप भी आ गया है। इसको हमने बंद किया। एंड गाइज यहाँ पे कुछ ऐसा देखने को मिलता है। यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा आपको जिपर है वो नहीं मिलता। तो ओवरऑल गाइज इस बैग की ना कैपेसिटी हल्की सी कम है। ये आपको 29 लीटर्स वॉल्यूम ऑफर करता है, तो उसके हिसाब से ठीक ठाक आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। बट अच्छी बात इसमें यही है कि इसका जो मटेरियल है ना, ओवरऑल जो इसका मटेरियल लगा वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। काफ़ी ड्यूरेबल बैग है ये, काफ़ी आपका लंबा चलेगा फॉर श्योर। एंड देखने में भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा सा ये लगता है ओवरऑल अगर आप इसको लेके जाते हैं तो। बात करें वाटर बॉटल की गाइस, तो यहाँ पे आपको साइड में कंपार्टमेंट दे रखे हैं, बट यहाँ पे आप अपनी एक लीटर की वाटर बॉटल इसमें नहीं रख पाएंगे, एक छोटी बॉटल ही इसमें आ पाएगी। आते हैं मैं नेक्स्ट बैग पे गाइस, तो ये कॉस्मोस का स्लाइड इन थर्टी लीटर का बैकपैक है, आपको थर्टीन फिफ्टी नाइन रुपीज़ में पड़ जाता है। थोड़ा प्राइसिंग सौ दो सौ रुपये बाकी बैग से इसका ज़्यादा है। ओवरऑल इसका मटेरियल आप देखोगे ना गाइस तो पॉलीस्टर है, बट बहुत ही अच्छी क्वालिटी यहाँ पे मुझे इसकी लगी। यहाँ पे आपको ऑरेंज एक्सेंट में जिपर मिल जाते हैं जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। पीछे अगर हम स्ट्रैप्स देखें तो वो भी काफ़ी अच्छे से पैडेड है। एंड यहाँ पे आपको बैक में एक मैश मिल जाता है। ओवरऑल यहाँ पे हमने इसकी फ्रंट पॉकेट देखी तो यहाँ पे आपको दो पॉकेट मिलती है सामने, जो कि अलग अलग है, ऐसी कॉमन पॉकेट नहीं है जिनमें आप अपने पेन्स वगैरह रख सकते हैं।
देन हमने इसका मेन कंपार्टमेंट ओपन किया तो यहाँ पे एक और टॉप पे छोटी पॉकेट है, उसमें आप अपने थोड़ी सी एक्सेसरीज वगैरह स्टोर कर सकते हैं, उसको मैंने बंद कर दिया। नीचे भी काफ़ी सारी पॉकेट्स हैं, इसमें आप अपने पेन्स रख सकते हैं, वॉलेट वगैरह स्टोर कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मेरा लंच बॉक्स भी इजीली आ गया है। देन हमने इसका नेक्स्ट कंपार्टमेंट ओपन किया तो यहाँ पे आपको लैपटॉप एंड आईपैड दोनों के लिए एक डिवीजन दे रखा है छोटा सा, है ना। तो यहाँ पे आप अपनी नोटबुक्स रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने नोटबुक स्टोर कर लिया है एंड पीछे आप अपना लैपटॉप भी इजीली इसमें रख पाएंगे। तो ओवरऑल गाइस इसकी कैपेसिटी 38 लीटर बोली है, बट मुझे ना लगभग लगभग इसमें उतना ही सामान आया जो हमारे American Tourister के 32 लीटर्स या 33 लीटर्स वाले बैग में आ रहा था। तो 38 लीटर हो सकता है, बट अगेन कैपेसिटी लगभग सिमिलर ही है 30 32 लीटर वाली, तो इतना ज़्यादा कोई डिफरेंस मुझे नहीं मिला है। एंड साइड में अगर आप चाहो तो यहाँ पे अपनी एक दो वाटर बॉटल भी ईजिली एक एक लीटर की कैरी कर सकते हो। तो ओवरऑल आप यहाँ देख सकते हैं कि देखने में ये बैग काफ़ी अच्छा लगता है, है ना। बट अगेन इसका जो प्राइसिंग है वो थर्टीन फिफ्टी नाइन है, थोड़ा सा ज़्यादा है। एंड लास्ट में गाइस आपको नीचे ना यहाँ पे ऐसे स्टैंड भी मिल जाते हैं जिसपे ये बैग काफ़ी अच्छे से खड़ा रहेगा एंड आपका बेस टीयर नहीं होगा। तो ओवरऑल यहाँ आप देख सकते हो देखने में काफ़ी अच्छा बैग लगता है, ड्यूरेबल बैग है, काफ़ी अच्छा आपको चलने वाला है। इसका प्राइसिंग थोड़ा सा ज़्यादा है बट उस पर्टिकुलर अमाउंट में ये वैल्यू फॉर मनी मुझे ऑप्शन लगा। तो हम आ गए हमारे फाइनल वर्डिक्ट पे गाइस एंड अब सवाल उठता है कि कौन सा बैग लेना चाहिए। तो हमने आपको सारे बैग्स बता दिए हैं एंड डेफिनेटली अब आपकी नीड के हिसाब से कौन सा सूट आपको कर रहा है वो आपको हल्का हल्का आइडिया लग गया होगा, बट फिर भी मैं क्लैरिफिकेशन के लिए बता देता हूँ। तो अगर आप लेना चाहते हैं एक पॉलीएस्टर का बैग जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी ऑफर करे, काफ़ी लाइट वेट हो, वाटर रेजिस्टेंस भी दे दे, तो गाइस ये तीन बैग अच्छे हैं, आप इस स्काई बैग के साथ जा सकते हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में लगा, इसका ब्लू कलर भी मिल जाएगा। American Tourister का ये जो हमारा पहला बैग था इसके साथ भी आप लोग जा सकते हैं। The third choice will be Safari का ये 35 लीटर हाईटेक बैकपैक। अगर आपको रेन कवर चाहिए American Tourister में तो गाइस इस वाले बैकपैक के साथ आपको रेन कवर भी मिल जाता है, तो आप इसके साथ जा सकते हैं। एंड अगर आपको चाहिए एक फॉर्मल लुक तो गाइस मैं रिकमेंड करूँगा आपको ये American Tourister का बैकपैक। इसमें काफ़ी अच्छे एक फॉर्मल लुक आता है, इसकी कैपेसिटी थोड़ी सी कम है बट लुक वाइज अगर आप देखना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा बैग हो जाता है। देन अगर आपको चाहिए बिल्कुल अलग दिखने वाले बैग्स गाइस तो यहाँ पे ये दो ऑप्शन बहुत अलग हैं, स्ट्रैबो एंड गियर की तरफ से ऑप्शन आते हैं। स्ट्रैबो का जो ऑप्शन है वो काफ़ी अच्छी कैपेसिटी में भी आ जाता है एंड इसका लुक कुछ कैमल की तरह से दिखता है, छः सात कलर्स में आते हैं। एंड गाइस अगर मैं बात करूँ द बेस्ट लुकिंग बैग की ऑफ द लॉट, वो है गाइस ये गियर का backpack, the fox leather bag. But दिखता बहुत अच्छा है, बट इसका एक ही कॉन है कि सिर्फ 20 लीटर का बैकपैक है तो कैपेसिटी इसकी कम है। तो अगेन अगर आप अपना बैग रेगुलर जमाते हैं, आपको पता है कि इतनी कैपेसिटी आपको लगेगी तो ही आप इसके साथ जाइएगा। बाकी अगर आपको सिर्फ लुक चाहिए तो डेफिनेटली ये बैग बहुत अच्छा है, बट कैपेसिटी कम है। देन अगर आपको चाहिए बिल्कुल अलग शेप का बैग, एकदम ब्लैक में आपको चाहिए तो गियर का इलेवन हंड्रेड रुपीज़ में ये भी बैग आता है, काफ़ी अच्छा सा बैग है, थर्टी लीटर्स राउंड्स की कैपेसिटी है एंड देखने में ना काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न एंड एकदम हैवी ड्यूटी लगता है। अगर आप लेना चाहते हैं सस्ते बैग्स तो ये तीन ऑप्शन है, प्रोवोग, वूम एंड हमारा पोल स्टार, ये आपको अराउंड फाइव फिफ्टी तक मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ना पर्सनली मुझे जो वूम का बैकपैक है ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था, काफ़ी अच्छी कैपेसिटी है, फोर सेवेंटी फोर रुपीज़ का प्राइस है, देखने में भी एकदम सिंपल लगता है। यहाँ पे प्रोवोग का भी काफ़ी हैवी ड्यूटी है बट मुझे ना देखने में ये थोड़ा सा सिंपल एंड बेटर लगा। लास्ट में हमारे पास थे गाइस ये दो कॉस्मोस के बैकपैक्स, यहाँ पे अब दोनों ही काफ़ी सिमिलर हैं, कैपेसिटी इसकी हल्की सी ज़्यादा है, थर्टी एट लीटर बोलता है बट मुझे around thirty three thirty four litres ही लगी। तो यहाँ पे इन दोनों में से आपको कौन सा लुक पसंद आ रहा है उसके साथ आप जा सकते हैं, दोनों ही अच्छे बैकपैक्स हैं। लास्ट में गाइस एक और एक्स्ट्रा बैग मैं रिकमेंड कर देता हूँ। अब देखिए डेफिनेटली ये ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का वीडियो था, ये आउट ऑफ द बॉक्स आ गया है, बट मैं चाहता हूँ मैं रिकमेंड करूँगा इस। तो ये है हैरिसन का डेल्टा बैग, मैंने पुराने वाले वीडियो में भी बताया था। तो देखिए अगर आप ऐसा बैग चाहते हैं ना कि जो आपको आराम से दो तीन साल चल जाए, है ना, ये सारे बैग चलने वाले हैं, बट अगर आपको चाहिए बहुत ही ज़्यादा ड्यूरेबल बैग जिसकी कैपेसिटी इतनी ज़्यादा हो, जिसमें आप बहुत सारी नोटबुक्स रख सकें, इसमें काफ़ी सारे पॉकेट हैं, बड़े बड़े जिपर्स हैं, इसमें आपकी ना आराम से पंद्रह बीस नोटबुक्स आ जाएंगे। एंड साथ में ना इसके स्ट्रैप्स भी बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के हैं, तो ये लोड कैरी भी कर लेगा। पीछे आपको पैडिंग वगैरह भी बहुत ज़्यादा अच्छी मिलती है। एंड आपको ऐसा बैग चाहिए जिसमें आप थोड़ा सा ज़्यादा पैसा भी लगा दें, अराउंड टू थाउजेंड रुपीज़ तक, तो ये लगभग आपको नाइनटीन हंड्रेड टू थाउजेंड तक मिल जाता है, बट आपको वो लंबे टाइम तक चले तो डेफिनेटली गाइज आप इस बैग के साथ जा सकते हो। नाइनटीन हंड्रेड टू थाउजेंड रुपीज़ में ये बहुत ही वैल्यू फॉर मनी बैग है, इसके जिपर वगैरह सब बहुत हाई क्वालिटी है एंड मुझे ना ये बहुत ज़्यादा पसंद है गाइस। तो एक आउट ऑफ द बॉक्स मेरा रिकमेंडेशन था, अगर आपको थोड़ा ज़्यादा बजट हो तो आप इसको भी पिक कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं गिव अवे रूल्स की। भाई गिव अवे में हम देने वाले हैं आपको ये तीन बैग्स। तो सबसे पहले हमारे पास है गियर की तरफ से आने वाला ये वाला बैक पैक, सेकंड हमारे पास है गाइस American Tourister का ये बैक पैक जो आपने रिव्यू में देखा, एंड थर्ड है गाइस हमारे पास अगेन American Tourister का ये ग्रीन वाला बैक पैक। तो ये तीन बैक पैक्स हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास ये हमने रिव्यू करा एंड ये एक्स्ट्रा पैक्ड पीसेस रखे हुए हैं जो हम आपको देंगे इन तीन बैग्स के। तो भाई आप ये जीत सकते हैं। आप सवाल उठता है कि कैसे बैग्स आपको मिलने वाले हैं। तो गाइस गिव अवे में पार्टिसिपेट करना काफी सिंपल है। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए जो कि कर ही दिया होगा। सेकंड रूल बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां आपको इस वीडियो को शेयर करना है अपने whatsapp Status पे, उसका एक screenshot लेकर रख लीजिए। देन आपको गाइस डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है Google Form का, वहां जाइए, वहां पे अपने डिटेल्स फिल इन कर दीजिए। ये डिटेल्स हम आपसे इसलिए लेते हैं क्योंकि अगर आप गिव अवे जीतते हैं तो इस बैग्स को हम आपके एड्रेस पे सेफली कुरियर कर सकें। तो गाइस वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स भर देनी है। वहाँ पे एक ऑप्शन आएगा इमेज अटैच करने का, तो वहाँ पे जो आपने screenshot लिया है अपने whatsapp Status का, उसको वहाँ अपलोड कर दीजिए एंड सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। सबमिट करते ही आप एलिजिबल हो जाएंगे इस गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए। इस गिव अवे का रिजल्ट गाइस आएगा फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को। एंड अगेन मैं आपको बता दूं, स्पैमर से बच के रहना है आपको। अगर कमेंट सेक्शन में आपको कोई भी बोलता है कि आप गिव अवे जीत गए, हो सकता है हमारी इसी डीपी लगा ले या नाम भी सेम रख ले, बट आपको ट्रस्ट नहीं करना है। हम लोग ऐसे नहीं बताते हैं गिव अवे। आपको गिव अवे का रिजल्ट जो होगा वो ऑफिशियल कम्युनिटी पोस्ट और इंस्टाग्राम की स्टोरी पे ही दिखेगा। तो वहाँ पे अगर आपको अपना नाम दिखता है, इसका मतलब है तो ही आप गिव अवे जीते हैं। तो मैं डाल दूंगा guys community post and stories पे गिव अवे विनर्स कब, फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को, तब तक आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे गिव अवे में भी आप पार्टिसिपेट कर पाएंगे एंड उनकी भी हेल्प हो जाएगी अच्छा बैग लेने में। तो I hope guys ये आपको कंपैरिजन पसंद आया होगा। कैसा लगा ये वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं एंड आप इनमें से कौन सा वाला बैग लेने वाले हैं वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिए। लिंक आपको सारी डिस्क्रिप्शन में मिली जाएंगी एंड मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे ये दो वीडियोस देख सकते हैं जहाँ पे हमने बैक टू स्कूल स्टेशनरी आपको बताई है, नीचे है एक और आपको मनपसंद video. Till then take care guys, bye bye.